डेट है आज 26 मार्च 2022। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है Solomon Islands. ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली अभी न्यूज में इसलिए है क्योंकि Solomon Islands ने, ये एक अलग से एक देश है, कंट्री है, इसने मिलिट्री डील साइन की है चाइना के साथ और बॉर्डर सिक्योरिटी एग्रीमेंट भी साइन करने वाला है चाइना के साथ। तो इसकी लोकेशन हमें पता होनी चाहिए। पहले इस मैप पे देखो आप, ये ऑस्ट्रेलिया आपको दिखाई दे रहा है। ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ ईस्ट साइड में है ये Solomon Island. Papua New Guinea, Papua New Guinea इसके वेस्टर्न साइड में है, वनोतु इसके सदर्न साइड में है और नॉर्थ साइड में नौरू इसके साइड में है कंट्री। ये लोकेशन बस आपको याद रखनी है, इस मैप में भी देख सकते हो। पहले इसकी डील हुआ करती थी डिप्लोमेटिक टीज ताइवान से, अब ताइवान से शिफ्ट करके 2019 में बीजिंग से यानी कि चाइना से इसने डील स्टार्ट की है। ऑस्ट्रेलिया इसको हिस्टोरिकली सिक्योरिटी प्रोवाइड करता था, सुरक्षा, लेकिन अब इसने चाइना से बॉर्डर सिक्योरिटी एग्रीमेंट करने वाला है, ये डील प्रपोजल रखा है। Solomon Islands के सिक्स मेजर आइलैंड हैं। एक आइलैंड कंट्री है, चारों तरफ पानी से घिरी हुई है। इसके छः बड़े आइलैंड हैं और 900 से ज़्यादा छोटे छोटे आइलैंड हैं ओशिनिया में। ओशिनिया ये जगह का नाम है जहाँ पे ये है। ये ईस्टर्न साइड में, north east, north west side में कौन कौन सी कंट्री, ये सारा हमने देख लिया है। पैसिफिक ओशन में है ये और इसकी कैपिटल है होनियारा, इसकी कैपिटल का नाम है। और जो कैपिटल इसके आइलैंड में है वो एक लार्जेस्ट आइलैंड है, सबसे बड़ा आइलैंड, जिसका नाम है गोडल कनाल। इसी का Solomon Islands का ही पार्ट है गोडल कनाल आइलैंड, उस पे इसकी कैपिटल राजधानी है होनियारा। नेक्स्ट टॉपिक है Dare2eraD TB. ये एक प्रोग्राम है। प्रोग्राम किस लिए है? Union Ministry of Science and Technology का है, टीबी को इरेडिकेट करने के लिए। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री और टू दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री ने अनाउंस किया है ये। Dare2eraD का मतलब क्या है? डी ए का मतलब है data driven, data driven, R E का मतलब है रिसर्च और टू का मतलब है टी ओ टू और इरेडी का मतलब है इरेडिकेट, यानी कि इरेडिकेट का मतलब होता है ख़त्म करना, एलिमिनेट करना। और टीबी का मतलब आप जानते हो, वो बीमारी टीबी जो बीमारी होती है, इस बीमारी को ख़त्म करने के लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया है Ministry of Science and Technology ने। वर्ल्ड टीबी डे के ओकेजन पे ये लॉन्च किया है। टीबी बीमारी क्या होती है? टीबी देखो एक बैक्टीरियल बीमारी है, जैसे कोविड नाइन्टीन किससे होता है? वायरस से होता है, वायरस का नाम है कोरोना वायरस। ऐसे ये बैक्टीरिया से होता है। जो टीबी है एक बैक्टीरिया से होता है, ट्यूबरक्लोसिस बोलते हैं इसको। तो ये याद रखना आपको, ये वायरस से होता है या बैक्टीरिया से। तो बैक्टीरियल डिसीज है और ये लंग्स दिखाई दे रहे हैं आपको, फेफड़े, फेफड़ों को प्रभावित करता है ये टीबी।
Ministry of science and tech ने ये प्रोग्राम जो ऑलरेडी टीबी प्रोग्राम चल रखा है उसी के अंदर ये लॉन्च किया और इसमें दो इनिशिएटिव हैं, इन टीजीएस और इन टीबी के हब। इन टीजीएस का मतलब है Indian tuberculosis genomic surveillance consortium और टीबी के हब का मतलब है Indian TB knowledge hub webinar series. इनके अंदर एविडेंस बेस्ड रेजिमेंट तैयार करेंगे ट्यूबरक्लोसिस के लिए, एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस के ट्रीटमेंट के लिए। यूनियन मिनिस्ट्री इसमें देखो, जैसे कोरोना वायरस के लिए एक जीनोमिक प्रोग्राम चला रखा है ना, Indian SARS CoV two genomic consortia. इसमें क्या है, कोरोना वायरस की जीनोमिक करते हैं, जीन की सीक्वेंस तैयार करते हैं। उससे ये पता चल जाता है कि ये कौन सी जगह पे कहाँ पे किस आदमी को ज़्यादा प्रभावित कर रहा है, किसको नहीं कर रहा, किस जीन के आदमी को ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है और किसको कम कर रहा है। इसी तरह से इसका भी एक जीनोमिक सर्विलेंस की जाएगी टीबी के लिए। इसी के लिए Indian tuberculosis genomic surveillance consortium INTGS programme इसके अंदर चलाया जा रहा है। नेक्स्ट टॉपिक है लिटरेसी। प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है लिटरेसी। क्लास थर्ड के students one lakh students, class three के वन लाख स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट करेंगे इस वीक, इस साल में ये कराया जा रहा है, इस वीक में, इसी सप्ते में। सेंट्रल गवर्नमेंट ये चाहती है क्लास थ्री के स्टूडेंट्स की लिटरेसी और न्यूमरेसी की जो स्किल्स हैं वो इम्प्रूव हों। ये देखो स्कूल में ही एक समझ लो क्लास लगाई जाएंगी, क्लास लगाई जाएंगी जिसमें ये पार्टिसिपेट करेंगे स्टूडेंट्स क्लास थ्री के, तीसरी क्लास के स्टूडेंट्स छात्र पार्टिसिपेट करेंगे। कौन कंडक्ट करा रहा है इसको? NCERT, National Council of Educational Research and Training इसको करा रहा है। जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की 22 ऑफिशियल लैंग्वेज हैं उनमें ये प्रोग्राम कराया जाएगा। टेन थाउजेंड स्कूल्स में वन लाख स्टूडेंट्स इसमें भाग लेंगे कम से कम। तेईस मार्च से 26 मार्च तक ये कराया जाएगा। इसमें उन्हें पढ़ाया जाएगा, बच्चों को पढ़ाया जाएगा इस प्रोग्राम के अंदर, लिटरेसी प्रोग्राम के अंदर, और उनकी एजुकेशनल स्किल्स जैसे रीडिंग की, राइटिंग की और समझने की, ये स्किल्स इम्प्रूव की जाएंगी ताकि वो आगे लाइफ लॉन्ग तक लर्निंग प्रोसेस को कंटिन्यू रख सकें और आगे फ्यूचर में स्कूल्स में कुछ सीख सकें। क्योंकि देखो क्लास थर्ड के जो बच्चे हैं ना, एक सर्वे में ये पाया गया, एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है ASER, annual status of educational report. ये असर जो ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एनजीओ, गैर सरकारी संस्था। इसने सर्वे किया, एक सर्वे करती है, लगभग एनुअली सर्वे करती है। इसने पाया क्लास थ्री के जो स्टूडेंट है ना, उन्हें लिखना और पढ़ना और ना ही समझना कुछ नहीं आता भाई साहब। बेसिक न्यूमरेसी, जमा घटा, जमा घटा गुना भाग जो है, एडिशन मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, ये कुछ नहीं आता है उन्हें, और हिंदी पढ़ना तक भी नहीं आता है उन्हें।
तो ये क्लास थ्री के जो मेजोरिटी ऑफ द चिल्ड्रन है, यानी कि फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, आधे से ज़्यादा, आधा, आधे से ज़्यादा चिल्ड्रन लिखना बोलना भी नहीं जानते, तो उनमें स्किल्स प्रोवाइड किया जाएगा इस प्रोग्राम के अंदर। और लिटरेसी का भी क्या मतलब होता है? देखो लिटरेसी का मतलब होता है साक्षरता, हिंदी में बोलते हैं। लिटरेसी मानी जाती है अगर कोई भी इंसान सात साल से बड़ा है और उसे लिखना आता है किसी भी लैंग्वेज में, किसी भी इंडियन लैंग्वेज में लिखना आता है, राइट करना, और उसे बोलना आता है और रीड करना आता है और समझना आता है, यानी कि लिख सकता है किसी भी एक लैंग्वेज को, पढ़ सकता है और समझ सकता है, अंडरस्टैंड कर सकता है, सात साल की उम्र का हो तो हम कहेंगे वो बच्चा लिटरेट है, यानी कि साक्षर है, पढ़ा लिखा है, लिटरेट है। और देखो लिटरेसी और एजुकेशन में फ़र्क होता है, क्योंकि एजुकेशन का मतलब शिक्षा और लिटरेसी का मतलब साक्षरता। लिटरेसी तो सिर्फ इतना है कि वो किसी भी लैंग्वेज में लिख सके, बोल सके, समझ सके, लेकिन एजुकेशन तो भाई साहब इससे बहुत ऊपर है ना, शिक्षा, एजुकेशन, समझ रहे हो? एजुकेशन यानी कि एक एजुकेटेड पीपल कौन होगा, तब अच्छे भले का वो डिफ्रेंशिएट कर सके, हर चीज़ को अप्लाई कर सके, अच्छी चीज़ को। जैसे अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो और यूपीएससी की तैयारी में आप जीएस फोर पेपर के लिए एथिक्स पढ़ते हो, वो एथिक्स एजुकेटेड तब माने जाओगे ना, वो एथिक्स आप अपने जीवन में भी अप्लाई करो वो एथिक्स को पढ़ के, तो ये हो गया एजुकेशन। तो लिटरेसी, लिटरेसी और एजुकेशन में आपको डिफ्रेंशिएशन करना आना चाहिए। एजुकेशन मिनिस्ट्री ने लास्ट ईयर एक प्रोग्राम भी चलाया था ये न्यूमरेसी को इम्प्रूव करने के लिए, निपुण भारत। इसके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। निपुण भारत भी क्लास थ्री के चिल्ड्रन को पाँच साल के अंदर अंदर लिटरेसी और न्यूमरेसी प्रोवाइड करने के लिए चलाया जा रहा है हमारे इंडिया में। नेक्स्ट टॉपिक है reserve innovation, reserve bank innovation hub, prelims और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये एक प्रोग्राम लॉन्च किया है और इसका एक ऑफिस सेंटर लॉन्च किया है बेंगलुरु में, रिजर्व बैंक इनोवेशन हब। ये सेंटर क्या काम करेगा? ये फाइनेंशियल इनोवेशन लेके आएगा हमारी कंट्री में, फाइनेंशियल इनोवेशन को इम्प्रूव करेगा सस्टेनेबल मैनर में। ये सेटअप किया है जो आरबीआई ने इनोवेशन हब, ये किसके अंडर होगा? आरबीआई के, जो हमारा सेंट्रल बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसी के अंडर होगा। और ये मान लो उसी की एक कंपनी है जो ये बनाई गई है। जो हमारा एक्ट है ना 2013 का, कंपनीज एक्ट, कंपनीज एक्ट 2013, उस कंपनीज एक्ट में सेक्शन है बहुत सारे। सेक्शन एट है, जो सेक्शन एट है उसके अंदर ये कंपनी बनाई गई है। कंपनी जो हंड्रेड करोड़ की कंपनी इनिशियली बनाई गई है, हंड्रेड करोड़ रुपए दिए हैं इस कंपनी को बनाने के लिए। और किसके अंदर रहेगी? Wholly owned by RBI, RBI की सब्सिडारी होगी, यानी कि आरबीआई से नीचे कंपनी ये काम करेगी।
इस कंपनी का काम क्या होगा? इस कंपनी का काम होगा फाइनेंशियल इंक्लूजन को प्रमोट करना। और इसमें एक देखो इंडिपेंडेंट बोर्ड होगा इस कंपनी का, जिसके चेयरमैन अभी रखे गए हैं एस गोपाल कृष्णन। ये कंपनी के इंडिपेंडेंट बोर्ड होगा इनकी अध्यक्षता में। और ये कंपनी जो फाइनेंशियल इंक्लूजन को बढ़ाएगी, फाइनेंशियल सर्विसेज को प्रमोट करेगी, इसका क्या मतलब है? देखो फाइनेंशियल इंक्लूजन का क्या मतलब होता है? फाइनेंशियल इंक्लूजन वित्तीय समावेशी, हिंदी में बोलते हैं वित्तीय समावेशी, फाइनेंशियल इंक्लूजन। फाइनेंशियल इंक्लूजन में आता है कि हमारे देश में लोग ज़्यादा से ज़्यादा बैंकिंग सर्विस को यूज करें, जैसे उनका बैंक में अकाउंट हो, बैंक में अकाउंट हो तो उसे यूज भी करें, बैंक उन्हें क्रेडिट भी दे, मान लो उन्हें लोन की ज़रूरत है तो लोन भी दे, पेंशन वगैरह ये सब बैंक ये आ जाते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन में, पेंशन। या मान लो कोई स्टार्टअप है, स्टार्टअप यानी कि नई कंपनी खोली है उसके लिए लोन उपलब्ध कराए, ये सब किस में आते हैं? बैंकिंग सर्विसेज जो जितनी भी फाइनेंशियल इंक्लूजन में। तो इन सर्विस को इम्प्रूव करना काम है इसका RBIH का, रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का। और देखो इसमें ना एक प्रोग्राम और लॉन्च किया है वुमन के डिजिटल इंक्लूजन को प्रमोट करने के लिए, इसी के अंदर RBIH के अंदर। नेक्स्ट टॉपिक है Refugees From Sri Lanka. ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। रिफ्यूजी का मतलब आप जानते हो शरणार्थी, ऐसे पर्सन जो दूसरे कंट्री से भाग के आ गए हों, इस वजह से कि अगर वो वहाँ रहेंगे तो उनकी जान को खतरा है, वो मारे जाएंगे, इस वजह से वो छोड़ के आ गए हैं अपनी कंट्री को दूसरी कंट्री में। तो श्रीलंका से कुछ रिफ्यूजी आए हैं, कब आए हैं, कितने आए हैं, ये डिस्कस करेंगे। अभी न्यूज में इसलिए है, इंडियन कोस्ट गार्ड ने, हमारी इंडियन कोस्ट गार्ड मिलिट्री है आपको पता है, हमारे कोस्टल एरियाज है जो इंडिया का, उसके आसपास ये सिक्योरिटी देती है। ये कोस्टल एरियाज है जो इंडिया का, ये कोस्टल एरिया है मान लो भाई साहब ये इंडिया का, यहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है Indian coast guard. Indian coast guard के जवान ने सिक्स श्रीलंकन नेशनल्स को बचाया है, रेस्क्यू किया है। श्रीलंका के वो नागरिक थे लेकिन ये फंसे हुए थे रामेश्वर, रामेश्वरम एक आइलैंड है यहाँ पे तमिलनाडु के पास, वहाँ पे। ये भाई साहब मैप देख रहे हो आप, ये देखो इंडिया और श्रीलंका के बीच में यहाँ पे, यहाँ पे एक आइलैंड है जिसका नाम है रामेश्वरम, तमिलनाडु का ही पार्ट है ये आइलैंड। तो यहाँ से रेस्क्यू किया है क्योंकि ये इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह से श्रीलंका में आर्थिक क्राइसिस आ रखा, आर्थिक संकट, उसकी वजह से ये यहाँ पे फंसे हुए हैं, तो इनको रेस्क्यू किया है, बचाया है। ये श्रीलंकन रिफ्यूजीज हैं।
जो तमिल ओरिजिन रिफ्यूजीज हैं नॉर्दर्न एंड ईस्टर्न श्रीलंका से, वो भी देखो इंडिया में 1980 से आ रहे हैं यहाँ पे 1980 के दशक से, उससे भी पहले से। क्योंकि देखो श्रीलंका में तमिल ओरिजिन के लोग रहते हैं, नदर्न श्रीलंका में और ईस्टर्न श्रीलंका में। ये तमिल भाषा बोलने वाले लोग हैं और तमिलनाडु से ही गए थे ये, यहाँ से। तमिलनाडु से क्यों गए थे इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे अभी। 1980 से लगभग ये चलता आ रहा है कि श्रीलंकन जो रिफ्यूजीज हैं, जो श्रीलंका में रहते हैं, श्रीलंका से भाग के इंडिया आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि देखो ये हैं तमिल भाषा बोलने वाले लोग और ये तमिल भाषा बोलते हैं, तमिलियन हैं। और जो यहाँ पे रहते हैं तमिल बोलने वाले लगभग ये हिंदू मेजोरिटी के हैं, हिंदू कम्युनिटी के। और जो श्रीलंका में रहते हैं वो सिन्हाला सिन्हाला हैं, सिन्हाला भाषा बोलते हैं और बुद्धिस्ट पीपल हैं, बुद्ध धर्म को मानने वाले हैं। Majority of the Sri Lankan people हैं जो वो बुद्धिस्ट हैं, बौद्ध धर्म को मानने वाले। और वहाँ पे रूलिंग क्लास भी कौन है? बुद्धिस्ट, बौद्ध धर्म रूल करती है श्रीलंका में। तो इनके बीच में एथनिक क्लैंसी क्लैशेस हो रखे हैं कि इनमें क्या है, झगड़े चलते रहते हैं, रियोट्स, ये तमिल और बुद्धिस्ट पीपल में। तो यहाँ से ये लोग भाग के आ गए हैं, बहुत सारे लोग, और 1980 से ही यहाँ पे कुछ लोग आ गए हैं तमिल में, तमिलनाडु में। क्यों आ गए हैं? देखो इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन भी बनाई थी 1976 में। 1976 में एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी लिट्टे नाम की, एल टी टी ई। इसका नाम है liberation of Tamil, liberation of Tamil tiger Eelam, इसका फुल फॉर्म है। और इसे तमिल टाइगर के नाम से भी जानते हैं शॉर्टकट में, तमिल टाइगर। ये ऑर्गेनाइजेशन जो बनाई थी ये तमिल पीपल ने बनाई थी, किस लिए? ताकि ये अपना एक इंडिपेंडेंट स्टेट बना सकें सेपरेट। श्रीलंका के अंदर ये अपना अलग से ऑटोनोमस स्टेट चाहते थे कि जो तमिल पीपल हैं वो अपना अलग से स्टेट बसाएंगे, अलग से रूल करेंगे अपना श्रीलंका के अंदर ही। इन्होंने ये जो ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी ये मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन थी, मिलिटेंट सेपरेटिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, अलग से चाहती थी क्योंकि ये बनाना स्टेट श्रीलंका के अंदर। इसलिए बहुत सारी कंट्रीज़ ने ना इसको बैन कर दिया था, प्रतिबंध लगा दिया था, क्योंकि ये हथियार के बल पे लड़ती थी श्रीलंकन गवर्नमेंट से, श्रीलंका की गवर्नमेंट से लड़ाई लड़ रही थी, इसलिए बहुत सारी गवर्नमेंट ने इसे आतंकवादी संगठन डिक्लेयर कर दिया था, terrorist organisation, militant organisation, including India. India ने भी इसको बैन कर दिया था। ये 1976 में जो ये लिट्टे नाम की ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी, लिट्टे बोलते हैं शॉर्टकट में इसको, ये बनाई थी वी प्रभाकरण ने, वेल्लू पिल्लई प्रभाकरण इसके लीडर थे और 1976 से 2009 तक ये ऑर्गेनाइजेशन रही। 2009 में वी प्रभाकरण की भाई साहब मृत्यु हो गई, डेथ हो गई, मारे गए ये। उसके बाद से ये ऑर्गेनाइजेशन ख़त्म हो गई। और इस दौरान 1976 से 2009 के दौरान जो ये क्लैशेस चलते रहे यहाँ पे तमिल के बीच में और वहाँ के सिन्हाला बुद्धिस्ट के बीच में, यानी कि गवर्नमेंट और इनके बीच में भी चलते रहे। इसकी वजह से बहुत सारे लोग इंडिया में आ गए भाग के। ये गए क्यों थे यहाँ से? इंडिया से ही गए थे, श्रीलंका में क्यों गए थे? ये भाई साहब वो अंग्रेज कुत्ते लेके गए थे। जब हम पे राज किया था ना, जब इंडिया को गुलाम बना के रखा था, श्रीलंका भी गुलाम था, तो अंग्रेज यहाँ से तमिल पीपल को टी प्लांटेशन के ले लेके गए। टी प्लांटेशन मतलब चाय की खेती कराने के लिए श्रीलंका में लेके गए और तभी से वहाँ ये बसे हुए हैं। लेकिन श्रीलंका में रहते हैं बुद्धिस्ट पीपल, बौद्ध धर्म को मानने वाले, वो मेजोरिटी में हैं और ये कुछ ही लोग हैं तमिल्स लोग। तो अब इनकी क्लेंस क्ले, मतलब एथनिक क्लेंसिंग क्लैशेस चलते रहते हैं, लड़ाइयाँ चलती रहती हैं। तो ये जो लिट्टे नाम की ऑर्गेनाइजेशन है इसलिए बनी थी ताकि इनके लिए सेपरेट स्टेट बनाया जा सके, लेकिन ये ख़त्म हो गई अब। तो अभी भी वहाँ पे ऐसे क्लैशेस चलते रहते हैं। नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटीज़ के दौरान इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर थे लाल बहादुर शास्त्री और श्री मावो बंडारनायके, ये श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर, इनके बीच में एक एग्रीमेंट भी हुआ था जिसमें ये अलाउ किया था कि श्रीलंका में जो भी तमिल सिटीजन हैं नौ लाख पिछहत्तर हज़ार के लगभग, वो जिसकी भी कंट्री की सिटीजनशिप लेना चाहें तो उनको अलाउ किया जाए। वो अगर श्रीलंका की सिटीजनशिप लेना चाहें तो श्रीलंका के लिए, इंडिया की लेना चाहें तो इंडिया के लिए इंडिया में आए। तो ये एग्रीमेंट में ये रखा गया था प्रोविज़न। 1983 से लेके श्रीलंकन जो तमिल थे वो बहुत सारे लोग यहाँ पे आ रहे थे क्योंकि श्रीलंका में एंटी तमिल रियोट चल गए थे, तमिल लोगों को मारा जा रहा था बुद्धिस्ट के द्वारा, और ये लिट्टे का भी चल गया था, वहाँ पे लिट्टे ऑर्गेनाइजेशन बना ली थी, गवर्नमेंट लिट्टे को दबा रही थी, गवर्नमेंट लिट्टे के अगेंस्ट वार छेड़ दिया था क्योंकि ये लिट्टे क्या थी, आर्म्ड रिवेलियन कर रही थी एक तरह से गवर्नमेंट के खिलाफ, श्रीलंका गवर्नमेंट के खिलाफ, तो गवर्नमेंट इससे लड़ रही थी। तो इसकी वजह से बहुत सारे रिफ्यूजी आ गए थे। लेटेस्ट रिकॉर्ड में यह लगभग नाइनटीन थाउजेंड श्रीलंकन फैमिलीज, लगभग अट्ठावन हज़ार आठ सौ बाईस इंडिविजुअल, जिसमें दस हज़ार बच्चे हैं जो आठ साल की उम्र से कम हैं, वो एक सौ आठ रिफ्यूजी कैंप में श्रीलंका में रहते हैं। श्रीलंकन तमिल कुछ तमिलनाडु में रहते हैं इतने लोग, और लगभग चौंतीस हज़ार के लगभग रिफ्यूजी कैंप से बाहर रहते हैं। ये रिफ्यूजी कहाँ से आए हैं? सारे रिफ्यूजी श्रीलंका से आए हैं। नेक्स्ट टॉपिक है Vacancies In The IAS.
जिसकी तैयारी आप कर रहे हो भाई साहब, उसमें कितनी वैकेंसीज बची हुई हैं इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में। अभी एक मिनिस्टर है भाई साहब जितेंद्र सिंह। जितेंद्र सिंह ने लोकसभा में बताया है कि जितने अभी हैं IAS ऑफिसर वो कितने हैं? पाँच हज़ार दो सौ इकतीस हैं हमारे देश में। और कितने होने चाहिए? छः हज़ार सात सौ छियालीस होने चाहिए। तो कितने कम हैं? पंद्रह सौ पंद्रह, बाईस पॉइंट फोर फाइव परसेंट इतने IAS ऑफिसर हमारे देश में कम हैं। फिर गवर्नमेंट वैकेंसी क्यों नहीं निकालती? उसका कारण भी जानेंगे क्यों नहीं निकालती। अभी जो टोटल ये हैं तीन हज़ार सात सौ सतासी ऑफिसर्स, इनको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट किया गया IAS के पद पे यूपीएससी के एग्ज़ाम के थ्रू। तीन हज़ार सात सौ सतासी जो अभी फ़िलहाल हैं उनको, और उनमें से जो चौदह सौ चवालीस IAS ऑफिसर हैं उन वो प्रमोशन से बने हैं, स्टेट सिविल सर्विस से या नॉन स्टेट सिविल सर्विस के प्रमोशन होने के बाद बने हैं। तो ये गैप सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? सबसे ज़्यादा जो कमी है IAS ऑफिसर की वो यूपी कैडर में है, 104 ऑफिसर की कमी है। बिहार में 94 IAS ऑफिसर की कमी है और 87 IAS ऑफिसर की कमी है एजीएमयूटी कैडर में। ये क्या है एजीएमयूटी? ये एक कैडर है, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, मिजोरम और बाकी की यूनियन टेरिटरी, इनमें 87 IAS ऑफिसर की कमी है। ये शॉर्टेज है देखो 1951 से ही है, तब से हमारा देश आज़ाद हुआ उसके बाद से ही चली आ रही है। 2001 में सबसे कम कमी थी, point seven nine percent IAS officer की ही कमी थी, वो सबसे कम थी 2001 में। उसके बाद सबसे ज़्यादा कमी 2012 में थी 28.87%, ये जो डेटा अवेलेबल है उसके हिसाब से। अच्छा, गवर्नमेंट सीट ज़्यादा क्यों नहीं निकालती, क्यों नहीं भरती IAS ऑफिसर की? हम सिर्फ IAS ऑफिसर की बात कर रहे हैं, बाकी के जो यूपीएससी का एग्ज़ाम होता है सिविल सर्विस का, जिसमें 24 सर्विस होती हैं, उनकी बात नहीं कर रहे हैं, बाकी की 23 सर्विस की, सिर्फ IAS ऑफिसर की बात कर रहे हैं। IAS ऑफिसर की भर्ती क्यों नहीं निकालती ज़्यादा? बीएस बासवान कमेटी है, इसके हिसाब से इसने कुछ रिकमेंडेशन दी। इसने कहा देखो 2016 में इसने अपनी रिपोर्ट सबमिट की एक बीएस बासवान कमेटी ने। इसने कहा कि 180 से ज़्यादा IAS ऑफिसर नहीं होनी चाहिए जितनी टोटल भर्ती निकलती हैं। जैसे 2021 में लगभग 712 के लगभग पोस्ट निकली थी, इस साल कितनी निकली हैं? इस साल 800 कुछ निकली थी, लेकिन बाद में 150 और बढ़ा दी, लगभग 1111 या 12 के लगभग पोस्ट हो गई हैं। उसमें से जो 150 पोस्ट निकाली थी ना अलग से, ये 150 पोस्ट रेलवे वाली पोस्ट है, जो रेलवे वाली पोस्ट हटा दी थी ना इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस से, वो इसमें मिला दी कुछ पोस्ट, तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के द्वारा भरी जाएंगी। तो ये जो पोस्ट हैं जो IAS की, वो तो 180 हैं, इसमें भी जो एक हज़ार एक हज़ार ग्यारह पोस्ट निकाले ना, इसमें पहले भी 180 पोस्ट हुआ करती थी IAS की और अभी भी है। तो ये IAS की पोस्ट में कोई वृद्धि नहीं किया भाई साहब। IAS 180 बनेंगे, उससे ज़्यादा एक भी IAS ऑफिसर नहीं बनेगा इस साल भी 2022 का जो एग्जाम देंगे। तो ये 180 से ज़्यादा क्यों नहीं निकालता? ये बी एस बासवन कमेटी ने कहा अगर 180 से ज़्यादा IAS की पोस्ट निकालेंगे तो ये क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ करेगा कि उन IAS ऑफिसर की क्वालिटी नहीं होगी। क्वालिटी क्यों नहीं होगी? क्योंकि जो लबासना है भाई साहब, Lal Bahadur Shastri national academy of administration, ये लबासना जो अकेडमी है ये उत्तराखंड में है, मसूरी में। यहाँ पे IAS ऑफिसर की ट्रेनिंग होती है। इनकी कैपेसिटी क्या है? 180 IAS ऑफिसर को ट्रेनिंग दे सकता है यहाँ पे लबासना। तो इससे ज़्यादा जाएंगे तो ये कैपेसिटी से बाहर हो जाएगा, उतने से ज़्यादा को ट्रेनिंग नहीं दे सकता। ये कहना है इसका। जो IAS ऑफिसर का कैरियर पिरामिड है ये बिल्कुल डिस्टॉर्शन हो जाएगा इसका, मतलब ख़राब हो जाएगा। और particularly senior post of government of India की है ये IAS ऑफिसर की। तो ये जब लबासना की कैपेसिटी से बाहर रहेंगे तो ट्रेनिंग कैसे दी जाएगी? हो सकता है वहाँ पे भाई साहब इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो, IAS ऑफिसर के लिए रूम ना हो आगे और ट्रेनिंग देने के लिए, क्योंकि देखो शुरुआत में तो सारे जितने भी हैं कुछ महीने के लिए लबासना में जाते हैं मसूरी ट्रेनिंग के लिए, लेकिन बाद में अलग-अलग सेंटर बने हुए हैं। जैसे आईपीएस ऑफिसर के लिए हैदराबाद में है, वो कुछ महीने रहेंगे लबासना में, उत्तराखंड मसूरी में, बाद में चला जाएंगे हैदराबाद में, उनकी ट्रेनिंग होगी बाकी की। जैसे आईआरएस ऑफिसर है, इंडियन रेवेन्यू सर्विस, वो कुछ महीने लबासना में मसूरी में रहेंगे, बाद में चले जाएंगे फरीदाबाद। फरीदाबाद हरियाणा की एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे इनकी ट्रेनिंग होती है आईआरएस ऑफिसर की। तो ये ऐसे बढ़ जाते हैं, शुरुआत में सब वहीं पे रहते हैं, बाकी के में बस IAS ऑफिसर रह जाते हैं 180, जिन्हें लबासना ट्रेनिंग देती है, फुल ट्रेनिंग यहाँ पे। तो इसलिए बोला है कि अगर 180 से ज़्यादा IAS ऑफिसर की पोस्ट होगी तो कैपेसिटी जो इनकी इतनी नहीं है लबासना की, तो इसकी क्वालिटी घट जाएगी IAS ऑफिसर की। अब क्वालिटी कैसे घट जाएगी, ये ऐसा भी हो सकता है भाई साहब लबासना की कैपेसिटी बढ़ाओ, इसकी वजह से ये थोड़ी नहीं IAS की पोस्ट खाली रखोगे, बच्चे कितनी मेहनत करते हैं आप पोस्ट ही नहीं निकालते। खैर ये तो मेरा पर्सनल व्यू है। इतने ही थे टॉपिक आज के।